Hello students, welcome. Today's our subject GK. आज हम स्टूडेंट्स जीके में क्या सीखेंगे? Milk and its product. दूध और दूध में से बनने वाले चीज चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। स्टूडेंट्स, हमने आगे के वीडियो में क्या देखा था? वाटर एंड इट्स यूजेस। हमने पानी और उसके उपयोग देखे थे ना। और आज हम क्या देखेंगे students? Milk and its products. तो स्टूडेंट्स, आप सब सुबह में मॉर्निंग में उठ के ब्रश करने के बाद मिल्क पीते हो ना? तो स्टूडेंट्स, हम आज मिल्क के बारे में जानेंगे। तो चलो स्टार्ट करें students. Milk, drink milk every day. आप सब सुबह में रोज दूध पीते हो ना स्टूडेंट्स? देखो ये गर्ल दूध पीती पी रही है ना ग्लास से, वैसे ही आप पीते हो ना। अब हम जानेंगे कि हमको मिल्क कौन कौन देता है। Who give us milk? हमें मिल्क दूध कौन देता है? काव, गोट और बफेलो। हमको मिल्क कौन कौन देता है स्टूडेंट्स? काव मानी कि गाय, गोट गोट बकरी और बफेलो, बफेलो मतलब भैंस। आपको ये तीनों मिल्क देते हैं। अब स्टूडेंट्स हम मिल्क प्रोडक्ट के बारे में जानेंगे। देखो नीचे मिल्क प्रोडक्ट दिया हुआ है हमको बुक में। तो मिल्क प्रोडक्ट मतलब मिल्क में से जो बनता है उसको हम क्या बोलते हैं? मिल्क प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं? मिल्क प्रोडक्ट। तो पहले तो कर्ड, दूध में से क्या बनता है स्टूडेंट्स? कर्ड मतलब दही। आप सब खाते हो ना स्टूडेंट्स दही? फिर बटर मिल्क, बटर मिल्क मतलब छाछ, छाछ पीते हो ना स्टूडेंट्स सब लोग? फिर घी, घी रोटी में लगा के घी खाते हो ना, और घी से बहुत सारी चीजें बनती है ना। चीज, चीज मतलब सैंडविच में डालते हैं, मम्मी डालती है ना सैंडविच में, तो दूध चीज चीज किसमें से बनता है? मिल्क में से। फिर है बटर, बटर, फिर आइसक्रीम, दूध में से आइसक्रीम बनता है। क्या बनता है? आइसक्रीम। फिर चॉकलेट, चॉकलेट किसमें से बनता है स्टूडेंट्स? दूध में से। फिर है पनीर, सब लोगों को पनीर की सब्जी अच्छी लगती है ना स्टूडेंट्स, तो पनीर किसमें से बनता है? मिल्क में से। अब स्टूडेंट्स ऊपर हमने मिल्क प्रोडक्ट देखे, अब हम नीचे थोड़ी स्वीट्स देखेंगे जो मिल्क में से बनती है। तो मिल्क में से क्या क्या बनता है स्टूडेंट्स? गुलाब जामुन। क्या है? गुलाब जामुन। उसके बाद है रबड़ी, उसके बाद है पेड़ा और श्रीखंड। ये सब किसमें से बनता है स्टूडेंट्स? ये सब स्वीट किसमें से बनती है? मिल्क में से। तो स्टूडेंट्स हमने ऊपर क्या देखा? मिल्क प्रोडक्ट्स और नीचे स्वीट्स देखे।
तो स्टूडेंट्स हमने आगे के पेज में मिल्क और उसके प्रोडक्ट और उसमें से बन, बनने वाले स्वीट्स देखे। अब हम स्टूडेंट्स उसके अकॉर्डिंग थोड़ा कन्वर्सेशन देखते हैं। तो चलो स्टूडेंट्स स्टार्ट करें। Should we drink milk every day? क्या आप रोज दूध पीते हो स्टूडेंट सुबह में? Yes, we should drink milk every day. हाँ, हम रोज दूध पीते हैं। Give some name of milk products. दूध में से बनने वाली प्रोडक्ट के नाम बताइए। कर्ड, दही, बटर मिल्क, छाछ, cheese, butter and sweets. Which animal give us milk? Cow, buffalo and goat give us milk. हमको कौन कौन दूध देते हैं? कौन सा एनिमल दूध देता है? Cow, buffalo and goat. तो स्टूडेंट्स अब हम नीचे उसके अकॉर्डिंग थोड़ा एक्सरसाइज करेंगे। तो देखो स्टूडेंट्स, पहले क्या दिया है? Tick the animal which give us milk. क्या दिया है? जो एनिमल हमको मिल्क देता है उसके आगे टिक करना है। तो चलो स्टूडेंट स्टार्ट करें। Which picture is this? Which animal is this? Cow. तो काव हमको दूध देता है ना स्टूडेंट्स, तो हम उसको टिक करते हैं। फिर है एलिफेंट। एलिफेंट हमको दूध देता है? नहीं देता है। उसके बाद है गोट। क्या स्टूडेंट्स गोट हमको दूध देती है ना, मिल्क देती है ना, तो उसके आगे टिक करेंगे। फिर क्या है? टाइगर। क्या स्टूडेंट्स टाइगर हमको मिल्क देता है? नहीं देता है ना। उसके नीचे है टिक द मिल्क प्रोडक्ट. हमको क्या करना है? मिल्क प्रोडक्ट के आगे टिक करना है। तो स्टूडेंट्स रोटी दूध में से बनती है? नहीं बनती है। फिर है पेड़ा। तो पेड़ा मिल्क में से बनता है ना स्टूडेंट्स। फिर है चिप्स। चिप्स किस में से बनती है? आलू में से बनती है, दूध में से नहीं बनती है। उसके बाद है चीज। तो चीज बनता है ना स्टूडेंट्स मिल्क में से, तो उसके आगे हम टिक करेंगे। उसके नीचे स्टूडेंट्स लास्ट एक्सरसाइज है tick the non milk product. जो प्रोडक्ट मिल्क में से नहीं बनता है उसके आगे हमको टिक करना है। तो पॉपकॉर्न और बिस्किट ये दोनों दूध में से नहीं बनता है। आइसक्रीम और दही दूध में से बनता है। तो देखो स्टूडेंट्स आज हमने क्या सीखा? मिल्क और उसके प्रोडक्ट्स। ठीक है ना स्टूडेंट? तो आपको भी अपनी जीके की टेक्स्ट बुक में से मिल्क और इट्स प्रोडक्ट को देखने हैं, सीखने हैं और एक्सरसाइज भी करनी है।